गुजरात चुनाव में बम्पर जीत के बावजूद हिमाचल की हार ने बीजेपी की जीत के जश्न को फीका कर दिया है। पहाड़ी राज्य में सत्ता गंवाने के बाद बीजेपी हार की समीक्षा में जुटी है। हिमाचल में बीजेपी की हार का मुख्य कारण संगठन में गुटबाजी है। चुनाव नतीजे आने के बाद अमित शाह ने राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और संगठन महासचिव बीएल संतोष के साथ हार को लेकर चर्चा की है। ऐसे में आने वाले चुनावों में भी राज्यों में आंतरिक गुटबाजी बीजेपी पर भारी पड़ सकती है और इसने पार्टी हाईकमान की टेंशन बढ़ा दी है। देखते हैं ये रिपोर्ट। बीजेपी मजबूत और अनुशासित पार्टी होने का दावा करती है, लेकिन उसके इस दावे की हवा हिमाचल में मिली हार ने निकाल दी है। अब जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक हिमाचल में हार की सबसे बड़ी वजह पार्टी की गुटबाजी थी। वैसे हिमाचल के अलावा कई राज्यों में बीजेपी आंतरिक कलह का सामना कर रही है, जिनमें सबसे ऊपर Rajasthan है, जहां Vasundhara Raje सिंधिया बनाम गजेंद्र शेखावत और सतीश पूनिया के बीच कलह है। पूर्व सीएम Vasundhara Raje और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र शेखावत के बीच अदावत की खबरें आती रहती हैं। प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया के खिलाफ भी वसुंधरा गुट लगातार मोर्चा खोल रहा है। Rajasthan की तरह कर्नाटक में भी पार्टी के भीतर गुटबाजी चरम पर है। यहां पूर्व सीएम येदियुरप्पा और वर्तमान सीएम बीएस बोम्मई गुट आमने सामने है। उसके बाद मध्य प्रदेश में भी शिवराज सिंह चौहान और सिंधिया गुट आमने सामने हैं। 2018 में छत्तीसगढ़ में भी बीजेपी को करारी हार का सामना करना पड़ा था। पार्टी ने संगठन को फिर से मजबूत करने के लिए कई प्रयोग किए, लेकिन गुटबाजी की वजह से सब फेल हो गया। यहां पूर्व सीएम रमन सिंह, पूर्व नेता प्रतिपक्ष धर्मपाल कौशिक, पूर्व अध्यक्ष विष्णुदेव साय गुट सक्रिय है। इन्होंने भी बीजेपी नेतृत्व के नाक में दम कर रखा है। 2023 में कर्नाटक, मध्य प्रदेश, Rajasthan और छत्तीसगढ़ में विधानसभा का चुनाव होना है। इनमें कर्नाटक और मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार है, जबकि छत्तीसगढ़ और Rajasthan में Congress की सरकार है। मिशन 2024 में जुटी बीजेपी के लिए जहां दो राज्यों में सरकार बचाने की चुनौती है, वहीं दो राज्यों में जीत दर्ज करने की भी। लेकिन बीजेपी की गुटबाजी इन राज्यों में Congress का फायदा करा सकती है। कर्नाटक और मध्य प्रदेश में मौजूदा सियासी परिदृश्य पर नजर डालें तो यहां Congress तेजी के साथ मजबूत हो रही है। राहुल की bharat jodo yatra ने Congress के पैर मजबूत कर दिए हैं और अगर बीजेपी इस गुटबाजी का शिकार रहती है तो इसका फायदा Congress को मिल सकता है। db live ki report.